तो दोस्तों नाग पंचमी के त्यौहार को लेकर काफी ज्यादा कंफ्यूजन बना हुआ है। नाग पंचमी पर आप भूल कर भी ये काम मत करिएगा, सात पीढ़ियों तक लग जाता है दोष। तो 21 तारीख यानी 21 अगस्त को नाग पंचमी का त्यौहार मनाया जाएगा और इस दिन तो सावन का सोमवार भी है, यानी एक दिन दो त्यौहार पड़ने से ये दिन बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जा रहा है। सावन महीने के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि पर नाग पंचमी मनाई जाती है और ये दिन नाग देवता को समर्पित होता है। नाग पूजा हमारी संस्कृति और परंपरा का भाग रहा है। सनातन धर्म में नाग देवता की पूजा की जाती है, इसलिए बहुत सारे लोग जो नाग पंचमी का त्यौहार मनाना बंद कर दिए हैं, जरा आप अपनी आंख खोलिए और नाग पंचमी का त्यौहार फिर से मनाना शुरू करिए, क्योंकि चौक चौराहों पर जो मेले लगते थे वो अब नहीं लगते हैं। ये त्यौहार ही लुप्त होता जा रहा है। फिलहाल काल सर्प दोष से मुक्ति पाने के लिए ये दिन सर्वश्रेष्ठ माना गया है। शास्त्रों के अनुसार कुछ ऐसे काम है जो नाग पंचमी पर आपको नहीं करने चाहिए, वरना आने वाली सात पीढ़ियों तक इसका दोष होगा। आपको बता दें इक्कीस अगस्त को तो नाग पंचमी होगी और पूजा का मुहूर्त आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं। शुक्ल पंचमी तिथि शुरू हो जाएगी 21 अगस्त को, सुबह बारह बज के इक्कीस मिनट तक रहेगा। सावन शुक्ल पंचमी तिथि समाप्त होगी 22 अगस्त को सुबह दो बजे तक। तो ऐसे में पूजा मुहूर्त बेहद आसान है, आप इसको समझ लीजिए कि सुबह पांच बज के तैंतीस मिनट से सुबह आठ बज के तीस मिनट इक्कीस अगस्त को, ये दो से तीन घंटे ऐसे हैं जब सबसे ज्यादा बेस्ट मुहूर्त होगा। फिलहाल आपको बता दें नाग पंचमी पर पूजा करने से बहुत फल मिलता है। नाग पंचमी पर आप ये गलती ना करिएगा। नाग देवता के समान आपको बता दें दोस्तों, हिंदू धर्म में सर्पों को देवता माना गया है। वैसे तो सर्प को कभी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए, लेकिन खासकर नाग पंचमी के दिन सांपों को कष्ट नहीं पहुंचाना चाहिए, तो ऐसा आप ना करिएगा, वंशज को होता है नुकसान। इस दिन किसी भी कार्य के लिए जमीन की खुदाई ना करिए। ऐसा करने से मिट्टी या जमीन में सांपों के बिल या बाम्बी के टूटने का डर रहता है। अगर ऐसा होता है तो संतान सुख आपको नहीं मिल पाएगा। पूजा में ना करिएगा गलती। इस दिन जीवित सांप को दूध ना पिलाइए। सांप के लिए दूध जहर के समान होता है, इसलिए सिर्फ उनकी प्रतिमा पर ही दूध अर्पित करिए। नुकीली वस्तु से ना करे काम। नागपंचमी पर नुकीली और धारदार वस्तुओं जैसे चाकू, सुई इस्तेमाल ना करिए, अशुभ माना जाता है। इस दिन सिलाई कढ़ाई भी नहीं की जाती। क्यों नहीं होता है तवा का उपयोग, ये भी जान लीजिए। नागपंचमी पर लोहे की कढ़ाई और तवे में खाना नहीं पकता है। मान्यता के अनुसार रोटी बनाने के लिए जिस लोहे के तवे का इस्तेमाल किया जाता है उसे नाग का फन माना जाता है। यही कारण है कि जो मैं आपको समझाना चाहता था कि I hope आपको इस समझ में आ गया होगा। पूजा का मुहूर्त बता दिए हैं, डेट भी आपको बता दिए हैं, क्या करना है क्या नहीं करना है ये भी बता दिए हैं। मिलते हैं नए अपडेट में नई जानकारी के साथ। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, हमारे चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।